हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू यूटूब चैनल श्याम ब्लॉग और आज आपके सामने होमियोपेथिक की एक हैरोयल है जो कि आपके सामने है स्बील अर्निका मोंटाना हैरोय जिसमें आपको थुजा जबरंडी और और आपको इसमें मिलेगा केलेंडूला यह तीन नाम है इसके अंदर ठीक है यह तीन जो होमियोपेथिक में बड़े अच्छे नाम है जो हेल ग्रोथ के लिए काफी कारगर साबित हैं और इसके अंदर आपको इंग्रीडियंट मिल जाएंगे इन सब के बेनिफिट जैसे अर्निका है कैलेंडूला है कैनेंथारियस है चाइना है जबरंडी जी है और थुला थुजा है ठीक है तो यह है फ्रेंड्स अब इसमें जो हेर ग्रोथ के लिए है के लिए लिए है वगेरा वगेरा लगाने से ही सोक लेता है या फिर यह लिक्विड है जो मतलब चमड़ी में सोक लेता है यह तो इसके अंदर वह भी परदात मिलाए गया है और अब इसकी प्राइज की बारे में बात करें तो हमें 135 रुपे का यह पढ़ जाता है और वह भी 200 ml ठीक है 200 ml यह हमें पढ़ जा जाता है और जहां तक इसकी बात करें फ्रेंड्स जो इसकी जो थिकनेस है या बोले तो इसकी विसको सिटी वह मैं आपको बता देता हूं यहां पे नीचे ड्रॉप करके इसकी जो थिकनेस है फ्रेंड्स आप यह देखिए काफी पतला ओयल है लाइट है जो कि मैंने आपक दाने से ही जाप के सरीर से सोंक लेता है आप यह फैल जाता है ठीक है और इसकी आप खुस्बू में बात कर methाओ तो हीना की मेंधी नहीं लाते हैं लीका К dragon आप फोटो में देख रहे होंगे हम हाथ में मेंधी बनाते हैं कुछ वैसी खुस्भू आती है मेंधी जो कोन वाले लाते हैं ठीक है और काफी अच्छी है बाद में और वबल सकते हो यह इसरोac क्योंकि इसके अंदर अग्याल जो इनक्रेडेटेंट और उनकी जो क्वाइंटिट्टी मिल इंटरben मैंसन किय अगये है बाकि में मैंसन किय जता है कि 10 m. में कितने में यह जो हैं इसमें जो पर्पोर्शन है वो मिलाए गया और होम्योपेटिक के फिल्ड में इसे अच्छी माना जाता है और यह जरूर आपके लिए बेनिफिट करेगा आपके हैर ग्रोथ में इसे इसका जो है क्या बोलते हैं सैंपू भी आता है वो भी आप कोईल और यूज करें आप इसे अ उम्मीद करता हूं आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने पतंजली दिव्य के केस तेल जो की आयरुवेदिक जो तेल है वो है और यह होम्योपेटिक है दोनों का कंपेरिजेशन का कं वीडियो में करूंगा आपके सामने और बताऊंगा कि कौन सा तेल अच्छा है और किसको आपको प्रिफर करना चाहिए थैंक्यू फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें कमेंट में कुछ कोशन पूछन पूछन तो जरूर पूछें जय हिंद वंदे मातरम थैंक्यू